अब आरे यह वाइस अन्मूट हो जाएए अन्मूट हो जाएए काहां से समझ में नहीं है बेटा एक बार रिपेट करूं क्या सबी को सब आ गया रहने दीजिए ठीक है एक बार लिख लिजिए इनको सब को लिख लिजिएगा लिख लिजिएगा इसके बाद सेकिन सेल हम स्टार्ट करेंगे एक ग्रेनिलो एक ग्रेनुलर लिकोसाइट या फिर एक ग्रेनुलर या तो एक ग्रेनुलर लिकोसाइट इसको हम क्या करेंगे स्टार्ट करेंगे इसे पहले मैं आपको क्या करता हूँ बेटा समझा देता हूँ एक बार समझ लो फिर मिटा हूँगा मैं इसको राइट देखो इगर यानि कि granular WBC दो प्रिकार की होती है एक तो granular होती है दूतरी कैसी होती है एक granular होती है यानि कि S.W.B.C. जिसके cytoplasm में granule present होता है उसको granular बोलता है और S.W.B.C. जिसके cytoplasm में granule absent होता है उसको agranule बोलता है या granule किसके बने इसके अंदर enzymes होता है पर enzymes कैसे होता है जैसे protein protein का destruction करने वाले enzymes होता है which destroy the microorganism यानि कि granular जो WBC है further divided in 3 types बैसोफिल हो सिनोफिल है डिस गोलती है यह अबंबेंट सेल होती है बलड के अंदर इसका कि साज से के इसला होता है यानि कि में पेकोसाइटिक सेल के नाम से जानी जाती है most abundant cells होती है इसका diameter 12-14 cm 12-14 क्या होता है micrometers होता है neutrophils क्या होते है बहुत dye से stain होती है acidic और basic से और इसका जो color होता है dye के बाद वो कैसा आता है बैटा violet color आता है और इस stain को हम क्या बहुते है Lisman stain के नाम से जानते हैं इस stain को क्या बहुते है Lisman stain बोला जाता है old neutrophils को हम polymorph or nuclear cell के नाम से जानते हैं और जो eng neutrophils है उसको हम bend के नाम से जानते हैं bend B.A.N.D. bend के नाम से जानते हैं neutrophils क्या करता है blood UK under past plan body defense का work करता है then neutrophils के number जब जब increase होते है जब तब body में bacterial या फंगाई infection होता है body में fungi और bacterial fungi infection होगा तब तब neutrophils के number increase देखने को मिलेगा second cell है बेटा granular के कौन eosinophil ये acid loving cell होती है इसलिए iscom क्या बोलता है acidophilus के नाम से भी जानते है इसके blood के अंदर percentage कितना होता है 2-4% होता है इसका diameter 10-14 micrometer से होता है 10-14 क्या होता है eosinophil नाम से पता है eosin dye से होता है eosin dye एक acidic nature की होती है और dye होने के बाद इसका जो color आता है red orange color आता है कैसा आता है बेटा red orange color आता है eosinophil के number आप को देखने को मिलेंगे कब जब body में या तो infection हो जाए parasitic infection या फिर allergy condition में जोनो condition में इसके number increase मिलेंगे इसका role play होता है बेटा inflammation को क्या करता है reduce करता है inflammation को heal करने का inflammation को कम करने का काम करता है eosinophil blood में क्या होती third granular WBC होता है last क्या होती granular cells होती है eosinophil eosinophil नाम से पता चल रहा है basic dye से stain होता है basic dye कौन से methylene blue होता है उसके बाद blue color होता है stain के बाद कौन से color आता है blue color आता है stain के बाद blood में इसका जो percentage होता है वो कितना होता है less amount होता है 0.5 से 1% होता है then besofil का जो main important role play होता है वो किसमे होता है healing process में होता है किसमे होता है healing process में होता है और बेसोफिल क्या करती है? chemical mediator release करते हैं such as estamin, bradykinin, serotonin, etc. बेसोफिल तब तक blood में तब तक बेसोफिल है blood के भार चली जाती है तो इसको mast cell के नाम से जानते हैं क्योंसे नाता है कि बेसोफिल outside in the blood is called mast cell outside of the circulatory system is called mast cell राइट? बेटा आपको 2 minute का gap देता हूँ उसके बाद एक granular leucosidum start करेंगे आप भी पानी पीलो